नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने जा रहा हूं वो वीडियो है कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स का और इसका टाइटल है do foreigners like India more than Pakistan. भाई क्या जो पाकिस्तान के लोगों से ज्यादा भारतीयों को विदेशी पसंद करते हैं, इस पर पाकिस्तान की जनता की राय है। ये थोड़ा बड़ा अलग सा टॉपिक लग रहा है, तो चलिए देखते हैं जरा कि विदेशी पाकिस्तानी को ज्यादा पसंद करते हैं या फिर इंडियंस को, और इस पर पाकिस्तान के लोग क्या कहते हैं।
सर मुझे ये बताएं, आपको क्या लगता है कि जो फॉरेनर्स हैं वो ज़्यादा सपोर्ट पाकिस्तान को करते हैं या इंडिया को?
आई थिंक इंडिया को करते हैं।
अच्छा, रीज़न?
एक तो अ, थोड़े से वो लिबरल टाइप लोग हैं, दूसरा पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, शायद इस वजह से वो ज़्यादा वहाँ पर लाइक करते हैं। हम पाकि
जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी वहाँ पर ज़्यादा फॉरेनर्स जो हैं उनको सपोर्ट करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, इस वजह से नहीं, मतलब ज़्यादा मैं भी वो ज़्यादा ट्रैक अपना जो भी media industry industry point of view से शायद ज़्यादा चार्म रखता है वो, अम, इस वजह से ज़्यादा उनका मे बी। तो हमारे क्योंकि यहाँ पर बीइंग मुस्लिम काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह इस तरह की चीज़ें, एक इमेज बना हुआ है ना, तो मैं भी इस चीज़ को वो थिंक करते हो कि यहाँ पर यार ये चीज़ें हैं। दूसरा जो थोड़ा सा दहशी दहशत गर्दी हो जिस तरह का भी यानी हमें पेश किया गया बताया जा रहा है, इस वजह से हो सकता है वो अवॉइड करते हों।
पेश किया गया है। इमरान खान ने कहा कि हमने अलकायदा के आतंकवादियों को हमारी सेना ने ट्रेंड किया। किसने पेश किया? ओसामा बिन लादेन आपके यहां मिला, उसको आपके प्रधानमंत्री शहीद बताते हैं, ये किसने पेश किया? तालिबान जिसे सारी दुनिया आतंकवादी संगठन मानती है, उसको आपका देश खुला सपोर्ट करता है। आपके देश के प्रधानमंत्री इमरान खान उसके लिए मदद मांगते हैं। आपके देश की खुफिया एजेंसी के आईएसआई के चीफ वहां तालिबान से मिलने जाते हैं, खुलेआम तस्वीरें पूरी दुनिया देखती है। किसने पेश किया? आपके यहाँ आतंकवादी घटनाएं होती हैं, क्रिकेट टीमें आतंकवाद के डर से चली जाती हैं, श्रीलंका की टीम पर फायरिंग हो जाती है। चलिए आप कहते हो कि इसमें सब में भारत का हाथ है, भाई भारत का हाथ है तो आपने रोका क्यों नहीं? आपने रोका क्यों नहीं? और अब तक ये साबित क्यों नहीं हो पाया? और क्यों भारत की तरफ लोग ज्यादा देखते हैं, भारत में लोग ज्यादा सेफ महसूस करते हैं और पाकिस्तान में नहीं करते हैं? पाकिस्तान की छवि एक आतंकवादी देश वाली छवि किसने बनाई? किसी के कहने से, किसी के बोलते रहने से कोई देश आतंकवादी नहीं बन जाता, आतंकवादी वाला छवि नहीं हासिल कर लेता। आपकी करनी आपको बताती है कि आप क्या करते हो, आप लोगों ने क्या किया है इसका अंदाजा आपको नहीं है। क्यों आपकी छवि खराब है? कहीं ना कहीं एक परसेंट तो आपकी भी गलती रही होगी।
अगर आपको मानना है तो मानिए, नहीं मानना है मत मानिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे परेशानी आपके देश को है, बाकी दुनिया के किसी देश को कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके देश को परेशानी है। आपके लोगों के एयरपोर्ट पर कपड़े तक उतार दिए जाते हैं और उसका प्रोटेस्ट करने तक पाकिस्तान की सरकार नहीं जाती। आप समझ रहे हैं? हमारे यहाँ के नेताओं को भी एक दो बार अमेरिका में कपड़े उतारे गए और उसके बाद इंडिया ने कहा कि अच्छा अमेरिकन के भी हम उतारेंगे कपड़े, उसके बाद से सब ठीक हो गया, फिर कभी नहीं हुआ ऐसा। तो आप इस चीज को समझिए कि आपकी छवि ऐसी क्यों है।
यहाँ आने को।
तो अगर हम इन्वेस्टमेंट्स के लिहाज से बात करें तो किस कंट्री को ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है?
इन्वेस्टमेंट में मतलब बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, हाँ मेरे ख्याल इंडिया को मिल रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर तो हमारी जो जो पीछे रेटिंग आई है वो भी उसने भी काफ़ी इमेज हमारा डाउन किया है। वो जो इसमें जो ग्राफ नहीं आया जिसमें वो करप्शन का कि 147 के 148 पे हमारा ग्राफ चला गया है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो भी सोचते होंगे भाई ये सेफ़ नहीं है, यहाँ पर हम जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे वो हमारे बर्न हो जाएंगे जितनी भी है ना। तो इस वजह से वो ऐसा मुल्क देखेंगे जहाँ पर इस चीज़ ना की, क्योंकि डेफिनेटली आप हमने भी अगर कोई इन्वेस्टमेंट करनी है तो हम भी कोई सेफ साइड ही देखेंगे ना।
अच्छा, अगर हम टूरिज़्म की बात करें, हिस्टोरिकल प्लेसेस की बात करें, तो उस अगर इस फैक्टर को हम मद्देनज़र रखें तो फिर किस कंट्री को ज़्यादा सपोर्ट है?
पाकिस्तान मेरा ख्याल है, जहाँ तक मैं समझता हूँ पाकिस्तान, ये तो ये है कि अब अगर तो सर्च की जाए तो उसमें बेटर पता चलेगा कि इंडिया ज़्यादा ठीक रहेगा या पाकिस्तान, क्योंकि हम पाकिस्तान क्योंकि इंडिया की इतनी ज़्यादा हमने कोई ना रिसर्च किया ना स्टडी की है, इसलिए मुझे नहीं पता कि वहाँ पर आ, क्या है। अगर वहाँ पर अगर हिस्टोरिकल प्लेसेस या इस तरह की कोई चीज़ है तो आ, लोग वहीं जाएंगे।
In terms of what?
In terms of investment, in terms of tourism, हर तरह से।
Investment के हवाले से देखा जाए तो India is currently the hub in Asia. बहुत सारे वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं एंड बिसाइड that tourism में अगर देखा जाए तो people still prefer India
अच्छा,
because of the Buddhism and the temples and the mosque that are there. तो लोग प्रेफर करते हैं कि इंडिया में विज़िट करें। uh, पाकिस्तान को एक्सपोजर मिल रहा है टूरिज़्म में, uh, इमरान खान की पॉलिसीज़ काफ़ी इसके बारे में स्ट्रॉन्ग हैं, तो मे बी इन फ्यूचर पाकिस्तान को भी लोग प्रेफर करेंगे।
आपने कहा इन्वेस्टमेंट के टर्म से अगर हम बात करें तो इंडिया को सपोर्ट मिल रहा है, तो क्या रीजंस हैं जो इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में ज़्यादा हो रही हैं?
उनकी पॉलिसीज़ बहुत अच्छी हैं compare to the Pakistan policies such as tax में उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है और बहुत सारी कंपनीज लाइक गूगल वगैरह के वहाँ पे सीईओज एक इंडियन है, तो वो प्रेफर करते हैं कि वहाँ पे अपने अपने सेटअप्स हों, उनके अपने ऑफिसेज हों, तो लोग वहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स करते हैं।
अच्छा, आपने कहा है कि अपने ऑफिसेज वगैरह हों, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर जो है वो इंडिया का अपना है?
जी बिल्कुल, सॉफ्टवेयर स्पेशली सॉफ्टवेयर में India is very much ahead of Pakistan and बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को इन सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में अभी ग्रो करने की ज़रूरत है ताकि इन्वेस्टमेंट्स आएँ। अभी तो यहाँ पे गूगल या अमेज़ोन के ऑफिस नहीं है। अब ये देखें एप्पल का ऑफिस नहीं है पाकिस्तान के अंदर। And due to the taxation policies and a lot of other things India is still preferable in the computer science and the software department.
अच्छा, हमें जो है वो चाइना की सपोर्ट है और अगर हम यही कंपैरिजन करें इंडिया के साथ तो इंडिया को बहुत से ममालिक की सपोर्ट है। इसकी एक वजह ये भी है कि इंडिया बहुत अच्छी पॉलिसीज़ उन्हें देता है, आगे से अपना हार्ड वर्क उनको शो करता है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ ममालिक जो है वो अपना इंटरेस्ट शो करते हैं इंडिया में। तो आपको क्या लगता है जिस शार्पनेस से इंडिया इस वक्त आगे ग्रो कर रहा है, क्या हम लोग कभी उनको कम्पीट कर पाएंगे?
In terms of freelancing, Pakistan is actually giving quite a good head, head to toe competition to India. Uh, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टवेयर को सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री को बूस्ट मिला है पाकिस्तान
क्या टक्कर दे रहा है भाई साहब। अगर आपको नहीं पता था, अभी इमरान खान ने थोड़े दिन पहले ये बताया था कि आपकी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में कितना एक्सपोर्ट हुआ, शायद टू बिलियन डॉलर्स का हुआ है एक्सपोर्ट, और वो भी 75% एक्सपोर्ट में, आईटी एक्सपोर्ट में हाइक हुआ है, तब जाके आप टू बिलियन डॉलर्स पे पहुंचे हो। भारत का पता है कितना है? 175 billion dollars. Two billion dollar Pakistan का 75% हाइक के बाद, और हमारा शायद 175 है या 150 बिलियन डॉलर या 160 बिलियन डॉलर है, इसी टाइप का है। मतलब 150 बिलियन से ऊपर का एक्सपोर्ट हुआ है हमारा, एक सौ सड़सठ या एक सौ अड़सठ, एक सौ पचहत्तर नहीं है शायद, एक सौ सड़सठ या अड़सठ का हुआ जहां तक मुझे याद है। आप समझ रहे हो कि दो बिलियन डॉलर में और 170 बिलियन डॉलर में क्या फर्क है? आप कंपीट कर पाओगे? आप टक्कर दे रहे हो? <laughs>
में इन द रिसेंट ईयर्स। तो इंडिया ऑब्वियसली उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, एरिया ज़्यादा है और वो ज़्यादा कवरेज कर रहे हैं सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट को। तो maybe not right now but in ten to fifteen years Pakistan will be in the position to compete with India.
आपको लगता है कि आपने कहा टेन टू फिफ्टीन ईयर्स अगर हम लोगों के मुल्क में कोई इनिशिएटिव नहीं लिया जा रहा, किसी किस्म का प्रोजेक्ट नहीं हो रहा, जिस तरह से वो आगे बढ़े, आपको क्या लगता है अभी भी आपको लगता है कि हम कम्पीट कर पाएंगे?
Not not at the moment, बिल्कुल नहीं, बिकॉज बहुत ज़्यादा अच्छी इन्वेस्टमेंट्स तो पाकिस्तान में in terms of software industry नहीं आ रही हैं। The only best thing that happened in last year is के अमेज़ोन ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने का सोचा था। एंड uh, और भी काफ़ी सारी uh, गलतियाँ की हैं पाकिस्तान के लीडर्स ने। uh, कुछ जरदारी के दौर में इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में रिफ्यूज़ की गई थी और बहुत ज़्यादा डायरेक्टली इंटरनेट की हमें वो हब जो है वो डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है, इंडिया को अवेलेबल है। तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बूस्ट जो इंडिया को मिल चुका है, it's far ahead than Pakistan. और अगर पाकिस्तान को कुछ चाहिए कि वो कम्पीट कर सके इन टेन टू फिफ्टीन ईयर्स तो ऑब्वियसली ड्रास्टिकल मेजर्स की ज़रूरत है। It can not be done overnight और इन अ ईयर और टू, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ की ज़रूरत है अभी।
तो मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है, अगर हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो वो लोग चाहते हैं कि इंडिया इंडिया के जो लोग हैं वो वहाँ पर एज अ सीईओ काम करें, इंडिया से सीईओ जाते हैं वहाँ, मतलब एज अ सीईओ काम करते हैं, लीडिंग डायरेक्टर एज अ काम करते हैं वहाँ पर, तो इसके पीछे की क्या रीजंस आपको नज़र आती हैं कि उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है? क्या उनकी एजुकेशन का फैक्टर है इसमें या क्या चीज़ है, आपको क्या लगता है?
Absolutely, the uh, education sector plays an important role in terms of this, uh, especially in the software industry. वहाँ पे कुछ इतना ज़बरदस्त एजुकेशन का निज़ाम है कंप्यूटर साइंस वगैरह का। आईआईटी एक उनकी बहुत ज़बरदस्त यूनिवर्सिटी है। They actually apply to IIT first before applying to any other university, Stanford and Oxford for example. उनका वो एजुकेशन का मेजर और बहुत मॉडर्न उनका सर्टिफिकेट और सिलेबस है, तो ऑब्वियसली एजुकेशन में उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट है, जिसकी वजह से वो प्रेफर करते हैं कि इंडियंस को ही आगे मूव कराया जाए। And they are extremely hard working. Pakistan में तो अभी स्टार्ट हो रहा है सॉफ्टवेयर और बहुत पिछले पाँच सालों में मेरे ख्याल से सॉफ्टवेयर को वो रिकग्निशन मिली है जो कि इंडिया में ऑलरेडी।
अच्छा, आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि तो सुपर कंप्यूटर प्रज्ञा, प्रज्ञा है शायद, आ, हाँ शायद सुपर कंप्यूटर प्रज्ञा है या कुछ है, ऐसा ही है, एग्जैक्ट नाम मुझे याद नहीं है, माफ कीजिएगा। लेकिन ये सोचिए कितनी बड़ी बात है कि हमारा देश आज से नहीं, परम नाम से भी सुपर कंप्यूटर बन चुके हैं। और वो भी सोचिए कि करीब करीब शायद टू पेंटाफ्लॉप्स की स्पीड से वो काम करता है। It means आप सोचिए कि I think कहीं मैं पढ़ रहा था कि शायद साल भर जितना टाइम लगेगा कैलकुलेट करने में, ये सुपर कंप्यूटर उस चीज को 24 आवर्स में कैलकुलेट कर लेगा। आप समझ रहे हैं? तो धीरे धीरे हमारे यहाँ का जो एजुकेशन लेवल है वो बहुत ज्यादा अप हो चुका है। और सबसे बड़ी बात है इन्वेंशन। इन्वेंशन की चाहत जो हमारे बच्चों में है, जो हमारे युवाओं में है, वो पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। और इसी का नतीजा है कि आज बड़ी से बड़ी टेक कंपनीज पर इंडियंस बैठे हैं। उनको लिया नहीं गया है कि हाँ इनको सीईओ बना दो, नहीं, वो उन्होंने एक सबसे निचले लेवल पे ज्वाइन किया है उस कंपनी को, वहां पे अपनी काबिलियत धीरे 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 वक्त के साथ साबित की है, नए नए आइडियाज दिए हैं, नए नए इन्वेंशंस दिए हैं। आप समझ रहे हैं इस चीज को? तब जाकर कंपनी को लगा कि नहीं यार, इस बंदे में पोटेंशियल है मेरी कंपनी चलाने का। तो आज गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, दूसरी बड़ी टेक कंपनियां हो, Twitter हो, बाकी सारी चीजें, वहां पर इंडियंस बैठे हुए हैं, इसी वजह से बैठे हैं।
दस साल पहले से थी। तो एजुकेशन और अवेयरनेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हम वाकई कम्पीट करना चाहते हैं।
इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में क्यों होती है, क्यों उनको इतना ज़्यादा सपोर्ट है फॉरेनर्स का?
वहाँ पे अब देखिए एजुकेशन उनकी पॉलिसी गवर्नमेंट की वो भी बहुत अच्छी है, ठीक है। उसके अलावा अब आईफोन की जो इंडस्ट्री है वो जो है ना शिफ्ट हो गई है इंडिया में। उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग जो है आईफोन 13 की मैन्युफैक्चरिंग जो है वो इंडिया में हुई है। तो ज़ाहिर सी बात है फिर इंडिया को वो सपोर्ट करेंगे।
फॉरेनर्स ने ही किया है ना इंडिया में अपनी चाइना से शिफ्ट करके, तो क्या रीजंस हैं जो बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में हो रही हैं, इतना सपोर्ट मिल रहा है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में इंडिया के जो लोग हैं as a leading role play कर रहे हैं, और क्या वजह लगती है?
गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ अच्छी होंगी तो आ, हर मुल्क हर कंट्री उधर इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करेगी। हमारी इधर टेररिज्म का सबसे बड़ा इशू है जिसकी वजह से जो है फॉरेनर्स जो है ना वो इधर पाकिस्तान में अपने इन्वेस्टमेंट नहीं करते बहुत कम करते हैं। I think तो कि यही प्रॉब्लम्स हैं।
और टूरिज़्म
टूरिज़्म पाकिस्तान का अच्छा है।
वो कैसे?
वो कैसे?
हालांकि इंडिया हमसे बड़ा है, वहाँ पर ज़्यादा जगह है, आपको नहीं लगता कि वहाँ पर ज़्यादा टूरिज़्म होगी?
क्योंकि मुझे खुद देखिए मैं किसी आ, जो है ना पार्टी को सपोर्ट नहीं करता लेकिन ये है कि इस इस हुकूमत में ये हुआ है कि टूरिज़्म को इमरान खान ने काफ़ी जो है ना उसको सपोर्ट किया है। इसलिए कि लोग बाहर से भी आते हैं फॉरेनर्स आते हैं वो पहले भी आते थे। आज से तकरीबन कोई आप 40-50 साल पहले भी देखें और आज से 20 साल 30 साल पहले भी जो है ना फॉरेनर्स यहाँ पे आते थे। वो नई नई जगह को ढूंढते थे ठीक है। और जहाँ पे आज आजकल हम जा रहे हैं वहाँ पे वो 30 साल 40 साल पहले की वो ढूंढ चुके हैं वो जगह।
क्या नाम है आपका?
ज़हरा।
ज़हरा, मुझे ये बताओ कि जो फॉरेनर्स हैं वो ज़्यादा पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं या फिर इंडिया को?
ज़्यादातर इंडिया को सपोर्ट करते हैं, उसकी इकॉनमी में उनको हेल्प करते हैं बिकॉज़ उनको ना लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना आना आता होता है। तो ज़्यादातर अगर देखा जाए किसी भी लिहाज से किसी तरह की भी सपोर्ट होती है तो ज़्यादातर पाकिस्तान के मुकाबले में इंडिया को ज़्यादा सपोर्ट मिलती है और लाइक कह सकते हैं कि इंडिया को ज़्यादा सपोर्ट मिलती है।
अच्छा, मुझे ये बताएं, उनको अट्रैक्ट करना आता है, आपको नहीं लगता कि वो लोग हार्ड वर्किंग बहुत ज़्यादा हैं, आगे से वो रिस्पॉन्स भी उनको उनके मुताबिक ही देते हैं तभी इन्वेस्टमेंट होती हैं। ज़ाहिर सी बात है अगर इन्वेस्टर इन्वेस्टर को अपना फ़ायदा नहीं नज़र आएगा तो कौन इन्वेस्टमेंट करेगा?
हार्ड वर्किंग भी है, थोड़ा वहाँ की आबादी भी पाकिस्तान से ज़्यादा है तो वहाँ के लोग ज़्यादा कमाते हैं और ज़ाहिर बात है उनको वहाँ से बेनिफिट मिलता है, इसलिए फॉरेनर्स भी वहीं पे जाते हैं ज़्यादातर।
अगर हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो वहाँ पर भी इंडियंस जो है वो एज अ सीईओ काम कर रहे हैं, एज अ लीड करेक्टर जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं। सिर्फ इंडिया के मर्द ही नहीं औरतें भी, ठीक है, तो दोनों जो है वो वहाँ पर काम करें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की। अगर हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करें तो इंडिया में फॉरेनर्स जो है वो ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग अपने जो प्लांट्स हैं वो लगाना लगाने की कोशिश करते हैं, इसके पीछे की क्या रीज़न है?
इसके पीछे के रीज़न्स ये हो सकती है, माइट भी उनके मज़हब कहीं ना कहीं से जाके एक ही उस पर आते हैं। दूसरा उधर की इकॉनमी जो है वो कह सकते हैं कि वो ज़्यादातर फॉरेनर्स को ही प्रेफर करती है और फिर फॉरेनर्स भी देखते हैं कि हमें जब प्रेफरेंस हो रही है तो हम उनसे प्रेफरेंस लेके क्यों ना उस चीज़ से फ़ायदा उठाया जा सके।
वो तो साफ ज़ाहिर है कि वो इंडिया को करेगा।
क्यों?
क्योंकि वहाँ के जो प्रोजेक्ट वो बंदे उधर लगाएंगे, वहाँ की हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं वो अच्छी हैं पाकिस्तान की निस्बत। पाकिस्तान में तो तुझे पता है कि महंगाई ने क्या हाल किया हुआ है, तो फ़ॉरेन जितने भी हैं वो इन्वेस्टमेंट जितनी भी वो करेंगे वो उधर ही करेंगे, इधर नहीं करेंगे।
इसका मतलब है कि जो इन्वेस्टमेंट्स वहाँ पर हो रही हैं वो उनकी हुकूमत की वजह से हो रही हैं, क्योंकि वो लोग उनको पॉलिसीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी आगे से शो कर रहे हैं।
अच्छी है, बिल्कुल ऐसी बात है, उनकी पॉलिसीज़ अच्छी है। हमारी पॉलिसी जो है उसका आपके सामने ही है कि हमारी पॉलिसी ठीक नहीं, जिसकी वजह से हमारे मुल्क में महंगाई है, हमारा हर शोबा नाकाम हो चुकी है। स्पोर्ट्स का है, बिज़नेस का है, शोबज़ का है, जो भी अदर जितने भी सारे नाकाम हैं।
अच्छा, अगर हम बात करें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की तो वो लोग भी इंडियंस को इनविटेशन देते हैं कि वो as a CEO, as a leading managing directors वगैरह के तौर पर वहाँ पर आकर काम करें, लीड रोल प्ले करें। और अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की तो बाहर की जो कंपनियाँ वो भी बहुत सपोर्ट करती हैं इंडिया को। मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स जो हैं उन्होंने इंडिया में सेटअप अपने कर लिए हैं। इसके पीछे की क्या रीजंस है कि इतना सपोर्ट मिल रहा है इंडिया को?
ये बस उनकी जो पॉलिसी है, उनकी हुकूमत ने जो पॉलिसी बनाई है, जो वो फ़ॉरेन को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, फ़ॉरेन के जो इन्वेस्टमेंट है उसका उसको तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, ये सारा इसी वजह से है ना कि जितना आप तहफ़्फ़ुज़ देंगे, जिस बंदे को भी आप तहफ़्फ़ुज़ देंगे वो साफ ज़ाहिर है आपके साथ होगा। आपका पैसा है, अगर वो उसको कोई मसला नहीं है, वो सेव है, तो वो अगर पाकिस्तान में अगर वो सेव होगा, अगर वो लोग चाहते हैं, उनका माइंड है कि पाकिस्तान में भी हमारा पैसा सेव है या हम कारोबार के लिहाज से पाकिस्तान हमारे लिए बेस्ट है, लेकिन हुकूमत का जो इस वक्त जो हाल बना पड़ा है, इस तो लगता है कि वो कोई भी इधर नहीं आ रहा।
जी तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अब मैं मिलूंगी आपसे एक नए टॉपिक, एक नई वीडियो के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़। लेकिन हमारे चैनल कैटलिस्ट एंटरटेनमेंट को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही आइकन बेल के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त आती।
तो दोस्तों वीडियो हो गया है ख़त्म और देखिए कई चीज़ें हैं जिसने पाकिस्तान को पीछे खींचा है। उसमें सबसे बड़ी वजह है टेररिज्म की। भले ही दबी जुबान से ही लोग कहते हैं, फर्स्ट पहली बार में नहीं कहते, कुछ और वजह गिनाते हैं, इसको नीचे रखते हैं, लेकिन सबसे बड़ी वजह है टेररिज्म। टेररिज्म में वहाँ के लोगों का इन्वॉल्व होना, उसने सबसे बड़ा नुकसान किया है पाकिस्तान की छवि को। दुनिया में इसीलिए पाकिस्तान बदनाम है क्योंकि टेररिज्म की जड़ें यहाँ पर बहुत गहरी हैं और ये टेररिज्म की जड़ें इसलिए गहरी हैं क्योंकि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा भारत के खिलाफ, कश्मीर के खिलाफ काम किया है। वहां पर जमातों को बढ़ावा दिया गया, उनको फाइनेंस किया गया, फंड किया गया कि आप भारत के खिलाफ जिहाद करिए, आप भारत के खिलाफ कार्रवाइयां करिए। तो इसका नतीजा क्या हुआ कि आप भारत के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हो, लेकिन ये पूरी दुनिया देख रही है। वहां पे अगर जमातुद दावा जैसे आतंकी संगठन है, लश्कर जैसे संगठन है, या दूसरे और जो तमाम इतने पता नहीं कौन कौन सी जमातें हैं यार, मुझे तो नाम भी याद नहीं है, तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट तो पड़ेगा ना भाई, नेगेटिव इंपैक्ट तो पड़ेगा पाकिस्तान की छवि पर। पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट हर जगह दिखती है तो उसकी उसका असर तो होगा भाई। कोई भी आपके यहाँ इन्वेस्ट क्यों करेगा? इन्वेस्ट इसलिए करेगा कि उसको लगता है कि नहीं यार मेरा पैसा यहाँ पे सेफ है, इन्वेस्टमेंट मेरी सेफ है, प्लस रिटर्न मुझे अच्छा मिलेगा। आप बताइए कि आपके दोस्त चाइना ने वो डासू डैम प्रोजेक्ट पर किया, वहां पर टेररिस्ट अटैक हो गया, आपको मिलियंस में डॉलर्स आपको पे करने पड़े, कंपनसेशन में, मुआवजे में पे करने पड़े। जब चाइना के साथ आपके यहाँ ये हो रहा है तो दूसरी कंपनियां, दूसरे देशों की कंपनियां तो भाई वो तो आने की सोचेंगे भी नहीं। तो सबसे पहले इस टेररिज्म का जो ठप्पा आप पे लग चुका है आपकी हरकतों की वजह से, उसको ठीक करिए। बकौल इसके कि इस्लामोफोबिया और फलाना और कश्मीर सॉलिडारिटी डे और ये और वो, कश्मीर पर जुल्म ये वो, भैया पहले दूसरे देश छोड़ो, पहले अपना घर संभालो, अपने घर को देखो कि चूल्हा जल पा रहा है कि नहीं जल पा रहा है, अपने घर में चूल्हा जलने का इंतजाम करो। लेकिन नहीं, अपना देश छोड़ देना है, बाकियों पे देखना है कि बाकियों को उंगली करते रहो, भाई कश्मीर में जुल्म हो रहा है, अरे आपके यहाँ बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, सिंध में क्या हो रहा है, केपीके में क्या हो रहा है, तालिबान आपके साथ क्या कर रहा है, टीटीपी वाले क्या कर रहे हैं आपके साथ, बीएलए वाले क्या कर रहे हैं। पहले अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करो ना भाई। उस पर कई चैनल वाले हैं, यूट्यूब वाले देखता हूं, भारत फंडिंग करता है, भारत फंडिंग करता है। अबे ऐसे बोलने से अगर साबित हो जाता है कि भारत फंडिंग करता है तो कर लो, कर लो भाई, सबूत दो, लेके चलो ना। क्यों नहीं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में हमें क्यों नहीं घसीटा जाता? आप क्यों नहीं जाके केस करते कि भारत बलूचिस्तान में फंडिंग करता है? आज तक क्यों नहीं किया आपने? आप कहते हो कि आपने कुलभूषण को पकड़ा है और ये कर दिया है, वो कर दिया है, जासूस था और ये बड़े बड़े धमाके कराए, आतंकवादी घटनाएं करवाई, साबित कहां कर पाए आप अभी तक? बताओ ना यार। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में साबित ही कर पाए आप। हालत ये हो गई कि उसको काउंसलर एक्सेस भी दिया आईसीजे के आदेश पर, आपके सहारे वहां पर। आपने अपने संविधान में आपको बदलाव करने पड़े, एक नया कानून लेकर आना पड़ा, जो आपके लोगों को हक हासिल नहीं है वो हक आप कुलभूषण को दे रहे हो। क्यों किया भाई ऐसे? इस सवाल का जवाब कोई दे दे मुझे, दे देना भाई। आईसीजे के कहने पर किया ना, कानून में बदलाव करना पड़ा आपको कि सिविल अदालत में केस चलेगा। क्यों नहीं आप भारतीय वकील दे देते हो उसको? देकर तो देखो, एक्सेस तो दो, भारतीय ही मांग कर रहा है कि आप केस लड़िए, बिल्कुल हम लड़ने को तैयार हैं, लेकिन उसका केस भारत का वकील लड़ेगा।
आपकी सरकार मान ही नहीं रही, क्योंकि पता है कि <laughs> भारत का वकील जाएगा, जिस तरह आईसीजे में उसने आपके वकील की धज्जियाँ उड़ाई, वैसे ही धज्जियाँ यहाँ भी उड़ेंगी, आपके कोर्ट में भी। और कोर्ट सबूतों और गवाहों के मानने पर फैसला देता है और उसमें आप निपट जाओगे। इसीलिए आप, मैं तो खुला चैलेंज देता हूँ, कोई मेरे सवाल का जवाब दे दो कि आपको क्या ऐतराज है। भाई जब हमारे यहाँ पठानकोट का हमला हुआ तब आपने कहा कि नहीं हमारे लोग जाएँगे वहाँ पे जाँच करेंगे। हमारी सरकार ने ग्रांट किया, पाकिस्तान की टीम पहुँची, उसमें आईएसआई के लोग भी शामिल थे, अपने एयरबेस पर लेकर गए। आप सोचिए कितना बड़ा रिस्क लिया हम लोगों ने और हमने जाँच करवाई। है आप में हिम्मत? बड़ी बड़ी बातें करा लो, भारत फंड करता है, पैसे देता है, हथियार देता है, वो दे, तो आपकी आईएसआई क्या घास छिल रही है क्या वहाँ पे? घास छिल रही है आईएसआई, रोकती क्यों नहीं है फंडिंग को, हथियार को? ऐसे टपक जाते हैं क्या लोग? आपकी आईएसआई में हो गए मोटी चमड़ी वाले लोग, बैठ के मलाई खा रहे हैं, पैसा खा रहे हैं, इधर उधर के नाम पे पैसे अपनी जेब में भर रहे हैं और कर कुछ नहीं रहे। कर रहे होते ना तो ना पेशावर पर आतंकी हमला हुआ होता, न इस समय बलूचिस्तान में जो हुआ वो हुआ होता, नो आपके वहाँ पे केपीके वाले इलाके में जो टीटीपी कर रही है वो हुआ होता। और इसके बाद भी अगर शर्म के मारे आपको शर्म नहीं आ रही है तो बेशर्मी से कहते रहिए कि आपकी एजेंसी नंबर वन है, कहते रहिए। तो भाइयों ये था वीडियो, और सबसे पहले आप अपनी छवि ठीक करिए भाई, बाकी तो चलता रहेगा सब कुछ। और एक चीज मैं बता दूँ कि टूरिज्म के मामले में जो लोग दावा कर रहे हैं ना, वो ठीक वही कंपैरिजन है जो कंपैरिजन है कि भाई हमने बहुत अच्छा काम किया आईटी सेक्टर में, हमने 75% हाइक के बाद हमने 2 बिलियन डॉलर का वो किया, हम भारत को टक्कर दे रहे हैं। भारत ने कितने का एक्सपोर्ट किया? एक सौ सड़सठ बिलियन डॉलर का। तो यही फर्क है आपके टूरिज्म में और हमारे यहाँ के टूरिज्म में, सेम फर्क है। <laughs> तो भाई जल्दी हाजिर होता हूँ एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।